दोस्तों, uttarakhand के हल्द्वानी में 4000 घरों को खाली करने के नोटिस के बाद अब इसी uttarakhand के joshimath में लगभग 700 से 800 घरों को खाली करने का नोटिस जारी हो गया है। लेकिन दोस्तों, इस बार ये नोटिस किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट या सरकार ने नहीं, बल्कि ये नोटिस जारी किया है मदर नेचर यानी प्रकृति ने। दोस्तों, uttarakhand के चमोली डिस्ट्रिक्ट के joshimath टाउन में कई जगह Land Sinking यानी ज़मीन के धंसने, लोगों के घरों, सड़कों और होटल्स में दरारें पड़ने जैसी न्यूज़ सामने आई है। और Land Sinking के कारण अब लोग अपने घरों को खाली करने लग रहे हैं कि कहीं उनकी जान पर ना बनाए। इसके साथ ही कई लोगों ने गवर्नमेंट के समय पर ध्यान न देने और अंधाधुंध डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स चलाने के खिलाफ भी प्रोटेस्ट किए। इसके साथ कई जियोलॉजिस्ट और एक्सपर्ट्स का यहाँ ये कहना है कि अब शायद ही इस शहर को बचाया जा सके और कभी भी ये पूरा शहर ज़मीन में धंस सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करते हैं joshimath Land Sinking की और इसके पीछे के कारणों की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें joshimath की लोकेशन की, तो joshimath uttarakhand की चमोली डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, जो कि इंडो चाइना बॉर्डर से सटा हुआ एरिया है। इसके पास से ही अलकनंदा रिवर भी निकलती है और माना जाता है कि आदिगुरु शंकराचार्य ने यहाँ एक मठ की स्थापना भी की थी और इसी से रुद्रप्रयाग और विष्णुप्रयाग जैसी पिलग्रिम्स साइट्स तक जाने का रास्ता भी निकलता है। वहीं दोस्तों बात करें joshimath की जियोग्राफी और यहाँ की जियोलॉजी की, तो गवर्नमेंट डेटा के अनुसार यहाँ की पॉपुलेशन 16,000 के आसपास है। इसके अलावा यहाँ से एन एच फिफ्टी एट भी निकलता है, जो कि माना दर्रा और बद्रीनाथ को दिल्ली और बाकी ऑफ रेस्ट ऑफ इंडिया से जोड़ता है। दोस्तों, joshimath हिमालय की 600 मीटर ऊंचाई वाली पहाड़ियों पर स्थित है। यह हिमालय के पैराग्लेशियल जोन में बसा है, यानी कि हिमालय की ऐसी लोकेशन जहाँ कभी ग्लेशियर हुआ करते थे और अब सालों बाद ये ग्लेशियर पिघल चुके हैं और उन, उनका बस मलबा बचा रह गया। जहाँ की लैंड अनस्टेबल होती है और ऐसी लैंडस्केप को डिसइक्विलिब्रियम लैंडफॉर्म कहा जाता है, यानी पहाड़ों की ऐसी लैंड जो असंतुलित हो और इसी वजह से आमतौर पर यहाँ लैंड स्लाइडिंग जैसी घटनाएं देखने को मिलती है। और ऐसी लैंड स्लाइडिंग और Land Sinking की घटनाएं हाल ही के दिनों में joshimath में भी देखी गई है। तो दोस्तों, क्या पहले भी Land Sinking की घटनाएं यहाँ पर देखी गई है? तो दोस्तों, सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ के सालों में ऐसी ही Land Sinking की घटनाएं uttarakhand और हिमालय के इस एरियाज में देखने को मिली थी, जिसके बाद इन लैंड स्लाइडिंग्स और हिमालय में होते भूस्खलन का अध्ययन करने के लिए एक कमेटी, मिश्रा कमेटी का गठन किया जाता है। 1976 में मिश्रा कमेटी अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपती है। दोस्तों, इस रिपोर्ट में क्लियरली ये मेंशन किया जाता है कि joshimath एक ओल्ड लैंडस्लाइड जोन पर सिचुएटेड है और यह एक एशियन लैंडस्लाइड है जो कि बड़े-बड़े रॉक्स की नहीं बल्कि सैंड्स यानी मिट्टी और छोटे-छोटे पत्थरों की बनी है। और अगर यहाँ कंस्ट्रक्शन और वेरियस डेवलपमेंट वर्क जारी रखे जाते हैं तो यहाँ Land Sinking की घटनाएं बढ़ सकती है।
इस रिपोर्ट में आगे मेंशन किया जाता है कि क्योंकि ये एरिया सैंड और छोटे छोटे पत्थरों का बना है तो इसीलिए यह टाउनशिप यानी लोगों की बसावट के लिए सही नहीं है। इसके अलावा इस रिपोर्ट में यह भी कहा जाता है कि सड़कों की रिपेयरिंग और अदर कंस्ट्रक्शन वर्क्स के दौरान ब्लास्टिंग और डिगिंग के ज़रिए इन हिली एरियाज से स्टोन्स को ना निकाला जाए, क्योंकि ये स्टोन्स ही इस joshimath के पहाड़ी एरिया को सपोर्ट करते हैं और अगर इनसे छेड़छाड़ की जाती है तो लैंड स्लाइडिंग भी हो सकती है। इसके साथ ही इस रिपोर्ट में यह भी कहा जाता है कि इस एरिया में पेड़ों की कटाई को रोका जाए और साथ ही यहाँ लोगों की बसावट और बढ़ती पॉपुलेशन को भी कंट्रोल किया जाए। लेकिन दोस्तों, हमेशा की तरह इस रिपोर्ट को भी साइड में रख दिया जाता है। ना सरकारें इस रिपोर्ट पर ध्यान देती है और ना ही इस एरिया में वेरियस कंस्ट्रक्शन का काम करने वाली कंपनियाँ। समय के साथ joshimath के इस एरिया में पॉपुलेशन बढ़ती जाती है। आज कई होटल्स और विजिटिंग पॉइंट्स यहाँ पर हैं। इसके अलावा इस एरिया में कई पिलग्रिम साइट्स होने के कारण हज़ारों लोग यहाँ घूमने भी आते हैं। 2021 में भी कई घरों की दीवारों पर ऐसे ही क्रैक्स देखने को मिले थे। दोस्तों, Indian Institute of Remote Sensing की एक स्टडी में पाया गया कि joshimath के आसपास का एरिया हर साल 6.5 सेंटीमीटर यानी 2.5 इंच नीचे की ओर धंस रहा है। इसके अलावा जुलाई 2020 से मार्च 2022 की सैटेलाइट इमेजेस से ये शो करती है कि joshimath का ये एरिया अब धीरे धीरे नीचे की ओर धंस रहा है। दोस्तों, uttarakhand के चमोली डिस्ट्रिक्ट और joshimath के आसपास के एरिया में कई कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, जिन्हें इस लैंड स्लाइडिंग के बाद अब होल्ड पर डाल दिया गया है। लेकिन दोस्तों, joshimath में हुई इस Land Sinking का रीज़न क्या है? तो दोस्तों, इन्हें हम मेनली दो भागों में बांट सकते हैं। पहला मैन मेड और दूसरा है नेचुरल। तो क्योंकि दोस्तों यहाँ natural factor man made factor से ही ट्रिगर्ड है, तो हम पहले यहाँ नेचुरल फैक्टर्स की बात करते हैं। तो जैसा कि हमने पहले बात करी कि joshimath एक अनस्टेबल और असंतुलित लैंडस्लाइड पर बिल्ड है। इसके अलावा joshimath का ये area high risk seismic zone five में आता है और इस एरिया की ज़मीन अंदर से काफ़ी खोखली भी है। इसके कारण जब भी कोई ह्यूमन एक्टिविटियाँ बढ़ती है तो यहाँ Land Sinking और लैंड स्लाइडिंग जैसी घटनाएँ देखने को मिलती है। वहीं दोस्तों बात करें Land Sinking के मैन मेड फैक्टर्स की, तो कई जियोलॉजिस्ट और रिपोर्ट्स का मानना है कि बढ़ती पॉपुलेशन और यहाँ बढ़ते कंस्ट्रक्शन वर्क के कारण यहाँ Land Sinking भी बढ़ी है। चार धाम प्रोजेक्ट के तहत इस एरिया में बनती टनल्स, इसके अलावा एनटीपीसी के वेरियस थर्मल पावर प्रोजेक्ट्स को भी joshimath में हो रही इस Land Sinking और लैंड स्लाइडिंग का कारण माना जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों हाल ही में joshimath में Land Sinking के कारण अफेक्टेड हुई फैमिलीज़ को uttarakhand गवर्नमेंट ने 1.5 लाख रुपीस का कंपनसेशन देने की बात भी कही है। दोस्तों डेवलपमेंट के साथ ही हमें एनवायरनमेंट का भी खास ध्यान रखने की ज़रूरत है और ख़ास तौर पर हिमालयन जैसे माउंटेन एरिया की। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो में बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। धन्यवाद।